Yes, hundred percent true, ये आज की बहुत बड़ी अपडेट है। जिन स्टूडेंट्स ने अपना ielts कर लिया है, जिन्होंने रिसेंट अपना एग्ज़ाम दिया है, इस वीडियो में मैं आपको हंड्रेड परसेंट एक एक चीज़ क्लियर करूंगा Canada IRCC की वेबसाइट के ऊपर जाकर। सो प्लीज़ इस वीडियो को फुल देखना। अगर किसी को ielts की prediction प्लस मटेरियल चाहिए, बुक्स चाहिए, तो आप मुझे whatsapp कर सकते हो। देख सकते हो पंजाब बोर्ड के बच्चे भी हमारे से गाइडेंस लेकर, क्लासेस लेकर, बुक्स लेकर घर पे बैठकर हंड्रेड परसेंट तैयारी कर रहे हैं और nine band score, eight band score वो ले रहे हैं। ये रिसेंट रिजल्ट आपके साथ शेयर किए। स्क्रीन के ऊपर आप whatsapp मैसेज मुझे कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो ये Canada की वेबसाइट ओपन कर रखी है जो ऑफिशियल साइट है। तो यहाँ पर IRCC की फुल अपडेट आती है। आप अपने घर पे बैठकर भी इस चीज़ को चेकआउट कर सकते हो। ये जस्ट आप सर्च कर कर जो आप स्क्रीन के ऊपर साइट देख रहे हो। बात करते हैं Canada को लेकर। Canada की ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है। अगर आप भी अपना ielts कर रहे हो और ielts में आपका स्कोर कम आया हुआ तो आपको मैं फुल डिटेल दिखाता हूँ लाइव स्क्रीन के साथ। उन्होंने क्या कहा कि इफ़ अप्लाइड बिफोर 10 अगस्त, अगर आप 10 अगस्त से पहले अप्लाई करते हो अपना वीज़ा और अगर 10 अगस्त के बाद करते हो तो उसकी कंडीशंस क्या हैं। तो हम कंडीशंस देखते हैं। अगर हम 10 अगस्त के बाद में अपना वीज़ा अप्लाई करते हैं तो हमारा मेन जो कोर्स है वो ielts का है, क्योंकि हम ielts की स्टडी कर रहे हैं और ielts भी हमारा स्कोर है। जहाँ तो हम ielts कर रहे हैं जहाँ फिर हम pte कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो ये दोनों ही ज़्यादातर स्टूडेंट्स करते हैं इन India. सो अगर हम बात करें तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हम ielts के बारे में देखते हैं उन्होंने क्या कहा है। तो international English language testing system है जो ielts का, तो उन्होंने मिनिमम टू मिनिमम, जो मिनिमम टू मिनिमम स्कोर है वो कितना चाहिए, 6 चाहिए। अगर आपका 3 मॉड्यूल में 5.5 स्कोर है, 1 मॉड्यूल में आपका 7 प्लस है, जहाँ 8 प्लस है, जहाँ फिर 9 बैंड स्कोर है, बट ओवरऑल जो आपका स्कोर है वो बन रहा है 6, तो आप अप्लाई कर सकते हो Canada के लिए। बट इसमें एक बिगेस्ट रिस्क है। रिस्क ये है कि आपको कुछ कॉलेजेस को आपको सिलेक्ट करना होगा, बिकॉज कॉलेजेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बट एक बात याद रखें, आप 5.5 के ऊपर फाइल लगाकर Canada तो चले जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, कॉलेज ने आपको एडमिशन भी दे दिया, बट जब आप पीआर लगाओगे, अपनी पीआर के लिए भी आपको ielts का एग्ज़ाम देना पड़ता है और उसमें जो रिक्वायरमेंट है वो सेवन ट्रिपल एट की होती है, बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट होती है। अगर वो आप पास करते हो तभी आपको पीआर मिलेगी, otherwise come back to India, आपको India वापस आना होगा। सो इसलिए अपना थोड़ा सा मानता हूँ कि आपको तकलीफ़ आएगी सुनने में भी और समझने में भी कि मनप्रीत क्या कह रहा है, ielts wala india क्या कह रहा है। तो मैं तो आपको यही एडवाइस करूंगा जिनका 5.5 बैंड स्कोर है 1 मॉड्यूल में या फिर 5 है 2 मॉड्यूल में, चाहे उनका ओवरऑल 6 बन रहा है, उनको अगेन ielts exam देना चाहिए, अगेन उनको ielts करना चाहिए, क्योंकि मैं आपको फ्री इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो 100% राइट है। मैं आपसे कोई पैसा नहीं ले रहा, बट आज के जो लोग हैं, आज की जो दुनियादारी है ना, जो आप मुझे देख रहे हो, आप भी एक ह्यूमन बीइंग हो, हमें क्या है, हमें पैसा देकर अपना पैसा बर्बाद कर कर उस बंदे के ऊपर विश्वास करते हैं। बट जो बंदा फ्री में एडवाइस दे रहा है, फ्री से फ्री में हमें सेव कर रहा है, वो हमें बेवकूफ़ लगता है। सो मुझे नहीं पता कि आपको मैं क्या लगने वाला हूँ, बट आपका पैसा है, आपकी लाइफ है, मेरा काम था आपको एडवाइस करना। कहते हैं ना कि बाबा नानक दुनिया पे आए थे और बाबे नानक ने आकर दुनिया को जागरूक किया, दुनिया को समझाया। बहुत लोग उनके खिलाफ चले, बहुत लोग उनके, उनको मानने लगे। जिन्होंने उनकी बात मानी आज वो सब बहुत सुखी हैं और अपने सपनों को पूरा कर रहे हैं और लाइफ में सक्सेस हैं। जिन्होंने नहीं बात मानी वो आज परेशान हैं और दुखी हैं। So minimum to minimum 6 score चाहिए, बट रिस्क मैंने आपको पहले ही बता दिया है इस वीडियो में। अगर आप pte कर रहे हो तो pte में भी आपको मिनिमम टू मिनिमम 60 ओवरऑल चाहिए, मतलब कि 60 स्कोर हमें ओवरऑल चाहिए। 4 मॉड्यूल्स होते हैं, 4 मॉड्यूल्स में हमें फाइव सिक्स, सॉरी, चाहे किसी में हमें 50 मिल रहे हैं, चाहे किसी में 60 मिल रहे हैं, चाहे किसी में 58 मिल रहे हैं, तो आप 60 ओवरऑल के ऊपर pte में लगा सकते हो। सेम इसमें भी वही सेम रिस्क है, आप देख लेना। और आप, आप इस वीडियो को देख रहे हो, इस बात को याद रखना, इन द फ्यूचर, फ्यूचर में आपको बहुत ज़्यादा रिफ्यूज़ल देखने को मिलेंगी, बहुत सारे कॉलेजेस की ऑब्जेक्शन देखने को मिलेगी। जैसे अभी रिसेंटली नॉर्थन कॉलेज का पंगा चल रहा है, आपने भी सुनी होगी न्यूज़। नॉर्थन कॉलेज ने बहुत लोगों के वीज़े रिजेक्ट कर दिए, बहुत लोगों की जो ऑफर लेटर थी उसको ठुकरा दिया, उसको मना कर दिया एक्सेप्ट करने में। तो भाई आपका डिसीजन है, आपके पापा ने पैसे अगर 2 नंबर में कमाए तो उड़ाओ, अगर 1 नंबर में कमाए है, मेहनत की कमाई है, फार्मर हो चाहे आप, हार्डवर्क के साथ पैसा कमाया है, तो प्लीज़ सोच समझ कर डिसीज़न लेना, लोगों के पीछे मत लगना, एजेंट्स के पीछे मत लगना, अपना डिसीज़न लेना, उस एजेंट को ज़रूर फॉलो करना जो आपको राइट इन्फॉर्मेशन देगा। सो ध्यान से अपनी फाइल को लगाए, ध्यान से अपने काम को करें। अगर आप अच्छा स्कोर लेना चाहते हो, अच्छी लाइफ बनाना चाहते हो, अच्छी लाइफ बनेगी अच्छा काम कर कर कर, बुरी लाइफ बनेगी बुरा काम कर कर। अच्छी सोच रखकर चलोगे तो अच्छी ज़िंदगी बनेगी, बुरी सोच रखकर काम करोगे तो ज़िंदगी बुरी बनेगी। So now take a decision yourself.